हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है और आज हम बनाएंगे paneer dum biryani, वो भी बिल्कुल आसान विधि में, जिसे आप झटपट से बिना किसी झंझट के घर पे आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है 300 ग्राम पनीर, इसे मैंने क्यूब में कट कर लिया है। और यहाँ मैंने लिया है दो कप बासमती राइस, इसे मैंने आधा घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। biryani बनाने के लिए यहाँ मैंने एक पतीले में आधे पतीले पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। और अब हम इस पानी में एक हरी मिर्च डालेंगे, हरी मिर्च का फ्लेवर जिससे चावल में आएगा, और दो छोटी इलायची या हरी इलायची डालेंगे और एक से दो टुकड़ा हम दालचीनी का डालेंगे, इससे खड़े गरम मसाला का फ्लेवर पानी में आएगा। और यहाँ मैंने लिया है केवड़ा वाटर और अब हम इसमें एक चम्मच केवड़ा जल डालेंगे। केवड़ा जल डालकर हम इसे भी गर्म पानी में अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे, जिससे गर्म पानी में सारे मसाले और केवड़ा वाटर का फ्लेवर अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। और अब हम इसमें सोक किए हुए चावल डालेंगे। यहाँ मैंने चावल को आधे घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। अगर आप इसे जल्दी बना रहे हैं तो आप इसे 10 मिनट के लिए भी अच्छी तरह पानी में भिगो दें, जिससे चावल आपके बिल्कुल परफेक्ट और खिले-खिले बनेंगे। और अब हम चावल डाल करके इसमें एक बड़ा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डाल करके हम चावल में अच्छी तरह से नमक को चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे चावल तले में चिपकेगा नहीं और ये गर्म पानी में बहुत अच्छी तरह से कुक होगा, जिससे चावल हमारे बिल्कुल परफेक्ट और खिले-खिले बनेंगे। और अब हम इसे ढक कर गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और जब तक हमारे चावल पक रहे हैं तब तक हम पनीर की biryani बनाने के लिए ग्रेवी बना लेंगे। इसके लिए हम चावल को दूसरे गैस बर्नर पे ट्रांसफ़र कर देंगे और अब हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई को गैस पे गरम होने देंगे और बीच-बीच में हम चावल को भी चेक करते रहेंगे, क्योंकि हमें चावल को 60% ही कुक करना है, तभी biryani हमारी बिल्कुल परफेक्ट और खिली-खिली बनेगी। और कढ़ाई गरम हो गया, हम इसमें तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल डाल करके हम इसे कढ़ाई में अच्छी तरह फैला लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज के प्याज को इस तरीके से स्लाइसेस में कट कर लिया है और अब हम इसे कढ़ाई में इस तरीके से फैला के डालेंगे
और इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे।
हाई फ्लेम पे ब्राउन या गोल्डन कलर आने तक हम इसे अच्छी तरह भून लेंगे या फ्राई कर लेंगे। और इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों को हम बीच में दबाते हुए इसे भी कट कर लेंगे। और ये देखिए, ऑनियन हमारे अच्छी तरह फ्राई हो रहे हैं और दूसरी तरफ बीच-बीच में इस तरीके से चावल को भी चेक कर लेंगे। प्याज को फ्राई करते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये देखिए प्याज हमारे हल्के ब्राउन कलर के भी हो गए हैं। हम इसे चलाते हुए इस तरीके से बीच में से तोड़ लेंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए और फ्राई होने देंगे। और ये देखिए चावल को पकते हुए भी दस मिनट हो गए हैं। चावल हमारे सिक्सटी परसेंट तक पक गए हैं। हमें इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। और ये देखिए इसके दाने बिल्कुल ही परफेक्ट खिले खिले और लंबे हो गए हैं। इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और चावल का एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारे प्याज भी अच्छे तरह से फ्राई हो गए हैं। हमें इसे इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं फ्राई करना, नहीं तो प्याज का फ्लेवर कड़वा हो जाएगा। और चलिए अब हम इसके आधे प्याज को इस तरीके से कटोरी में निकाल लेंगे और इसे हम biryani बनाते समय इसका यूज़ करेंगे। और बाकी सारे प्याज को हम इस तरीके से एक साइड में कर देंगे और हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल डाल करके हम इसे भी मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। और अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और इसे तेल में अच्छे से क्रैक होने देंगे। और यहाँ मैंने खड़े गरम मसाले लिए हैं, जिसमें से एक है फूल चक्री, दो छोटी इलायची, तीन से चार टुकड़े दालचीनी के, दो तीन टुकड़े जावित्री के। इन सभी को हम तेल में डालेंगे। तेल में डालकर हम इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए तेल में अच्छे से मिला लेंगे, जिससे इसका फ्लेवर ऑयल में अच्छी तरीके से आ जाएगा। और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डालकर हम इसे भी तेल में अच्छे से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे ही दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे प्याज के साथ, जिससे प्याज और गरम मसाले का फ्लेवर अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा और अदरक लहसुन का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा। और ये देखिए हमें इसे इस तरीके से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे ही भूनेंगे। और अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। यहाँ मैंने दो टमाटर को अच्छे से ग्राइंडर में पीस लिया था। आप चाहे तो टमाटर को बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। टमाटर प्यूरी डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे सारे इंग्रेडिएंट के साथ चलाते हुए टमाटर प्यूरी को भी अच्छी तरीके से भून लेंगे और मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च। यहाँ मैंने हरी मिर्च का यूज़ किया है, आप अगर चाहें तो इसकी जगह सूखे काश्मीरी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। यहाँ मैंने जार में थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से धो लिया था। हम इसमें डाल करके गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसमें चलिए अब मसाले डालेंगे। हम इसमें स्वाद अनुसार या आधा चम्मच नमक डालेंगे और अब हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच या हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे।
एक चौथाई चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप तीखा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। दो तेज पत्ता डालेंगे। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही चलाते हुए मसालों को ग्रेवी के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे या भून लेंगे, जिससे मसाले हमारे जलेंगे नहीं और वो ग्रेवी में अच्छी तरीके से भुन जाएँगे। और अब हम इसमें एक चम्मच कस्तूरी मेथी डालेंगे। यहाँ मैंने कस्तूरी मेथी का यूज़ किया है। अगर आपके पास ना हो तो आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी यूज़ कर सकते हैं और इसे भी चलाते हुए अच्छी तरीके से हम मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे और इसे भून लेंगे। मसालों को भूनते हुए दो मिनट हो गया है और ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं और ये कढ़ाई भी छोड़ रहा है। मसालों को हम एक तरफ़ कढ़ाई के इकट्ठा कर लेंगे या किनारा कर देंगे और अब हम बचे हुए जगह में पनीर डालेंगे। यहाँ मैं पनीर को सेम कढ़ाई में ही डालकर इसे दो मिनट के लिए शैलो फ्राई कर लेंगे या भून लेंगे, जिससे पनीर का भी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और पनीर भी हमारे अच्छे फ्लेवरफुल हो जाएँगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने पनीर को अच्छे से फैला लिया है और अब हम इसके ऊपर चुटकी भर या एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे, एक चुटकी काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक चुटकी हल्दी पाउडर डालेंगे। और अब हम इन सभी को मीडियम फ्लेम पे ही चलाते हुए मसालों के साथ पनीर को भी पलट करके रोस्ट कर लेंगे। और ये देखिए, पनीर को यहाँ मैंने अच्छी तरीके से पलटते हुए चारों साइड से रोस्ट कर लिया है और अब हम इसे दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे या ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये देखिए, पनीर हमारे कितनी अच्छी तरीके से सिक गए हैं और इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। और ये देखिए, मसाले भी हमारे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे भुन गए हैं और ये कढ़ाई भी छोड़ रहे हैं। एक चौथाई कप घर का बना फ्रेश दही डालेंगे। दही डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे ग्रेवी में अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे दही हमारा फटेगा नहीं। और ये देखिए, दही डालते ही ग्रेवी का कलर कितना अच्छा हो गया है और ग्रेवी हमारे बिल्कुल शाइन कर रहे हैं। हमें इसे इस तरीके से मिलाते हुए अच्छे से और भून लेना है। और ये देखिए, मसाला हमारे अच्छे से भुन गया है। हम इसमें एक चम्मच केवड़ा वाटर डालेंगे। केवड़ा वाटर डालकर हम इसे भी चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। और ये देखिए, मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं और ये पैन भी छोड़ रहे हैं। हम इसे इस तरीके से फैला लेंगे और इसे एक मिनट के लिए और मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने देंगे। मसालों को पकते हुए एक मिनट हो गया है और ये देखिए मसाले तेल छोड़ रहे हैं। हम इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे, गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे। पानी डालकर हम इसे ग्रेवी में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए पानी में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। हम इसमें पनीर डालेंगे। पनीर डाल करके हम इसे भी ग्रेवी के साथ अच्छी तरीके से चलाते हुए मिला लेंगे।
और एक मिनट के लिए ढक करके पनीर को ग्रेवी के साथ हम पकने देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। और ये देखिए एक मिनट हो गया है।
और अब हम इसमें से आधे पनीर और ग्रेवी को दूसरे कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे या निकाल लेंगे।
और इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने पनीर में और ग्रेवी को अच्छे से निकाल लिया है और बाकी बचे हुए पनीर को हम अच्छे से फैला देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे ही ग्रेवी के साथ अच्छे से पकने देंगे। और चलिए अब हम इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। और अब हम इसमें गर्मा गर्म हमने जो चावल बनाया था उसे चम्मच से इस तरीके से फैलाते हुए हम ग्रेवी के ऊपर डालेंगे। हमें इसे इस तरीके से फैला के डालना है, नहीं तो ये चावल में एक जगह जमा हो सकता है। और अब हम इसे हाथ से अच्छे से फैला लेंगे। और हमने जो पनीर निकाला था ग्रेवी के साथ, हम उसे इसके ऊपर डालेंगे और ऊपर डालकर हम इसे भी अच्छे से फैला लेंगे और इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। इसके ऊपर पुदीना के पत्ते डालेंगे। पुदीना के पत्ते से biryani में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अब हम इसके ऊपर बिरिस्ता या फ्राई किए हुए प्याज डालेंगे। के ऊपर एक और चावल का लेयर डालेंगे। चावल गर्म होगा तो आप इसे चम्मच से ही डालें और इसे अच्छे तरीके से पनीर के ऊपर हम फैला देंगे, जिससे दम देते समय सारे चीज़ों का फ्लेवर अच्छे से चावल में मिक्स हो जाएगा। और ये देखिए यहाँ मैंने चावल का एक और लेयर अच्छे से फैला दिया है। और अब हम इसके ऊपर बचे हुए फ्राई किए हुए ऑनियन डालेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, बचे हुए हम पुदीना डालेंगे और इन सभी को हम डाल करके गैस का फ्लेम एक मिनट के लिए हाई कर लेंगे।
मिनट हो गए हैं और अब हम
गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। और अब हम biryani के ऊपर यहाँ मैंने चावल का थोड़ा सा पानी रखा था, हम इसमें डालेंगे, जिससे biryani को दम देते समय ये बिल्कुल भी नीचे तले में जलेगा नहीं। और पानी डाल करके गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। और अब हम इसके ऊपर दो चम्मच घी डालेंगे। यहाँ मैंने जमा हुआ घी का यूज़ किया है। अगर आपका घी मेल्टेड हो तो आप इसे दो चम्मच ही यूज़ करें और अगर आपको घी ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा भी घी का यूज़ कर सकते हैं। गुथा हुआ आटा लेंगे और इसे पतले से इस तरीके से हम रोल कर लेंगे और इसे ढक्कन के हम चारों साइड इस तरीके से दबाते हुए चिपका लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे अच्छे से चिपका लिया है। और अब हम biryani को अच्छी तरीके से इस तरीके से दबाते हुए कवर कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने biryani को अच्छे से कवर कर दिया है।
और इसे चारों तरफ से अच्छे से दबाते हुए सेट कर लेंगे, जिससे दम देते समय biryani का एयर बाहर नहीं निकलेगा।
अब हम इसे स्लो फ्लेम या मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकने देंगे।
मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट हो गए हैं और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और biryani को ठंडा होने देंगे। और ये देखिए biryani ठंडा हो गया है। हम इसे इस तरीके से साइड से आटे को हम निकाल लेंगे और चलिए अब हम इसे ढक्कन को खोलेंगे और आप चाहे तो इसे चाकू से भी निकाल सकते हैं। और ये देखिए biryani हमारा बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो गया है और इसका बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है। आप भी इस तरीके से पनीर या veg biryani जब भी आपका घर में खाने का मन हो या कुछ स्पेशल हो तो आप घर पे ज़रूर बनाएं। बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा।
और
ये देखिए biryani हमारा बिल्कुल परफेक्ट रेस्टोरेंट स्टाइल बना है। तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। और चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं biryani के चावल हमारे ऊपर से भी बिल्कुल खिले-खिले बने हैं और अंदर से भी बिल्कुल परफेक्ट ग्रेवी के साथ खिले-खिले हैं। और अब हम इसे प्लेट में अच्छी तरीके से सर्व कर लेंगे। और ये देखिए biryani काफ़ी गर्म है, हम इसे नीचे रख करके प्लेट में अच्छी तरीके से सर्व कर लेंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें।
और।
इस veg biryani या Paneer Biryani को अपने फैमिली, फ्रेंड सभी के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि ये सभी को बहुत पसंद आएगा। और ये बनाना जितना ज़्यादा आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट होता है। आप इस तरीके से बना करके बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो चलिए अब मैं आप सभी के साथ मिलूंगी एक और नई रेसिपी में।